श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 17 जनवरी बुधवार पौष माह की सप्तमी तिथि है, शुक्ल पक्ष की। इसके उपाय गुरु जी द्वारा बताए गए हैं, उनसे समझ कर अच्छे से आपको भी समझाने का प्रयास करूँगी। चलिए जानते हैं उपाय क्या है। ये उपाय कौन कर सकते हैं? देखिए, ये उपाय वो सभी लोग कर सकते हैं जिनकी नौकरी नहीं लग पा रही या फिर जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है या फिर जिनके यहाँ संतान प्राप्ति नहीं हो रही है। यानी कि आपकी जैसी भी मनोकामना है, विशेष मनोकामना पूर्ति का अचूक उपाय है। गुरुजी कहते हैं ये एक ऐसा उपाय है जिसको करने से आपकी सभी मनोकामना पूरी हो जाएगी। यानी कि एक तीर से आप लोग कई शिकार कर सकते हैं। तो आज के दिन आप लोग इस उपाय को ज़रूर कीजिएगा। आज के दिन को आप लोग अपने हाथों से जाने ना दें। देखिए, इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको लेने हैं मात्र सात शमी पत्र। जी हाँ दोस्तों, सात शमी पत्र लेना है और अपने साथ में लेना है एक गोल बत्ती और शुद्ध घी का दीपक। जी हाँ, मिट्टी का दीपक लेना है, इसमें गोल बत्ती लगानी है और शुद्ध घी डालना है। अब आप लोग चले जाएं अपने घर के आसपास कहीं पर भी शिव जी के मंदिर में, शिवालय में। जब आप लोग मंदिर में पहुंच जाएंगे तब आपको ये शमी पत्र कहाँ कहाँ चढ़ानी है आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको एक शमी पत्र जो है वो शिव जी के शिवलिंग में जहाँ पर जलहरी रहती है, जहाँ पर सीधे हाथ की तरफ गणेश जी का स्थान रहता है, वहाँ पर चढ़ाना है। दूसरी शमी पत्र आपको कार्तिकेय के स्थान पर चढ़ाना है, जो कि शिवलिंग में उल्टे हाथ की तरफ होते हैं। तीसरी शमी पत्र आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर चढ़ाना है। चौथी शमी पत्र आपको माता पार्वती के हस्त कमल में चढ़ाना है। पांचवा जो है शमी पत्र ये आपको शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है। छठवां बेलपत्र आपको नंदी जी के सामने चढ़ा देना है। अब सातवां बेलपत्र आपको कहाँ चढ़ाना है, आप लोग ध्यान सुनिए। जब आप लोग मंदिर से बाहर निकलते रहेंगे तो आपका उल्टा हाथ पड़ेगा, वहाँ पे आपको एक शमी पत्र रखना है और शुद्ध घी का दीपक वहीं पर जलाना है और एक विशेष नाम लेना है मयूर ध्वज का। जी हाँ, दीपक से आरती वगैरह नहीं उतारनी है, बस दीपक को जलाकर रख दें और मयूर ध्वज भगवान का नाम लें। मयूर ध्वज जो है वो भगवान गणेश जी का ही एक नाम है। और अपनी विनती कर लें कि बाबा मेरी नौकरी नहीं लग पा रही है या मेरी शादी नहीं हो पा रही है या हमारे घर में संतान नहीं है, यानी कि आपकी जैसी भी जो भी मनोकामना है उसको पूरी करने के लिए आप लोग बाबा से विनती कीजिए। देखिए, गुरुजी कहते हैं कि ये बहुत ही विशेष और बहुत ही अचूक उपाय है। जिन लोगों ने भी इस उपाय को किया है उसकी मनोकामना पूर्ण होती ही होती है। तो चलिए बात करते हैं अब दूसरे उपाय की। देखिए, जिनके घर में बहुत ज़्यादा बीमारियां हैं या जो लोग बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं तो उनको एक उपाय ज़रूर करना है। इसके लिए आपको एक कटोरी में लेने हैं हरे मूंग और एक गुड़ की डली ले लें। उसके ऊपर आप पांच बेलपत्री रख दें। ध्यान रखें बेलपत्र कटी फटी नहीं होनी चाहिए। अब आपको करना क्या है, देखिए जो भी सदस्य आपके घर का बहुत ज़्यादा बीमार रहता है उसके ऊपर से आपको ये कटोरी 21 बार उतार देनी है, उसार देनी है, ठीक है। अब आप लोग इस कटोरी को लेकर चले जाएं गणेश जी के मंदिर में। अगर आपके घर के आसपास गणेश जी का मंदिर ना हो तब आप लोग भगवान शिव जी के मंदिर में भी जा सकते हैं, जहाँ पर कि भगवान गणेश जी विराजमान रहते हैं। और जब आप लोग मंदिर में पहुँच जाएंगे उसके बाद आपको गणेश भगवान के सीधे हाथ की तरफ इस कटोरी को रख देना है और जो भी व्यक्ति बीमार रहता है उसका नाम गोत्र ले देना है और बीमारी दूर करने की प्रार्थना करके अपने घर वापस आ जाना है। गुरुजी कहते हैं कि इस उपाय को करने से आपके घर में जो भी व्यक्ति बीमार होगा वो धीरे धीरे ठीक होने लग जाएगा, उसे दवाइयाँ भी लगने लग जाएंगी और धीरे धीरे उसकी दवाइयाँ बंद होकर वो पूर्ण स्वस्थ हो जाएगा। चलिए बात करते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय, जिनके घर में धन दौलत रुपए पैसे रुकते नहीं हैं तो उसको एक अचूक उपाय ज़रूर करना चाहिए। तो उसके लिए करना क्या है? उसके लिए करना यह है कि आपको जब आप लोग शिव जी के मंदिर में जाएंगे तब आपको लेना है सात बेलपत्र। जी हाँ, लेकर चले जाएं और साथ में एक लाल कपड़ा भी लेकर जाएं। अब जब आप लोग महादेव जी के मंदिर में पहुंच जाएंगे तब आपको शिव जी के शिवलिंग के ऊपर ये सातों बेलपत्र एक एक करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए समर्पित कर देना है। थोड़ी देर बाबा से अपने घर से धन की कमी या धन की समस्या को दूर करने की प्रार्थना कर लेनी है। उसके बाद जो आप लाल कपड़ा लेकर गए हैं, जैसे माता की छोटी सी चुन्नी भी हो सकती है या फिर लाल कपड़ा भी हो सकता है, उसमें आपको इन सातों बेलपत्र को शिव जी पर चढ़ी हुई जो बेलपत्र है इनको उठा कर रख लेना है, बाबा से विनती कर लेनी है और लाकर आपको लाल कपड़े में ये सातों बेलपत्र बांधकर आपको अपने घर में धन रखने के स्थान में या फिर जहाँ पर आपका व्यापार व्यवसाय चलता है वहाँ पर जो आपका रहता है तिजोरी या फिर गल्ला बोलते हैं जो, वहाँ पर रख दें। गुरुजी कहते हैं कि इस उपाय को करने से आपका व्यापार व्यवसाय बहुत अच्छा चलने लग जाएगा और आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी, पैसों की जो समस्या है दूर हो जाएगी और कर्ज से भी मुक्ति हो जाएगी, भाग्य की रेखा बदल जाएगी। गुरुजी कहते हैं बहुत ही अचूक उपाय है, आप लोग एक बार इस उपाय को करके जरूर देखिएगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।